मुंबई के बांदरा बेंट स्टेंड में समुद्र में चट्टान पर बैठ कर फोटो क्लिक करवा रहा एक कपल लहरों में बहे गया हादसे में पत्नी की मौत हो गई पती का नाम मुकेश और पत्नी का नाम जोती है घटना बीतर अविवार को भी जब ये कपल अपने बच्चों और परिवार के लोगों के साथ पिकनिक मनाने निकला था जब महिला पानी में बही तो बच्चे मम्मी मम्मी चिलाते रहे गए वीडियो में ये पूरा वाक्या कैद हो गया हाथसे वाले दिन परिवार जुहू चपाटी पर पिकनिक मनाने निकला था लेकिन हाई टाइड के चलते उन्हें जुहू बीच पर एंटरी नहीं मिली इसके बाद परिवार बांदरा बैंस्टेंट पहुंचा बांदरा फोर्ट पहुंचकर परिवार समुद्र के पास खड़े होकर तस्वीरें लेने लगा इसके बाद मुकेश और जोती समुद्र में कुछ दूर जाकर चटान पर बैठ गए और फोटो वीडियो क्लिक करवान लगे परिवार के लोग दूर से वीडियो क्लिक करते हुए उन्हें किनारे पर आने को बोलते रहे लेकिन कपल वहीं बैठा रहा इतने में एक बेहद उची लहर दोनों को अपने साथ बहा कर ले गई मुकेश ने जोती की साड़ी पकड़ कर उसे खीचने की कोशिश की लेकिन पानी का बहाव इतना जोरदार था कि जोती दूर बह गई वहां मौजूद अन्ने लोगों ने फुर्ती दिखाते हुए मुकेश के पैर पकड़ कर उसे पानी से बाहर खीचा वहां मौजूद और लोगों ने तुरंत पुलिस को इसकी जानकारी दी पुलिस और फाइर ब्रिगेड की गाड़ियां घटना स्थल पर पहुंची और रेस्क्यू आपरेशन शुरू किया सोमवार को कोस्ट गाड़्स को जोती की बाड़ी मिली